class 9th के हिंदी के सभी विद्यार्थी लो जी आगे आपका वार्षिक परीक्षा का एकदम ओरिजिनल पेपर यहाँ पर सेट डी आपको पूरा समझाऊंगा मैं। कृष्ण भक्ति शाखा के प्रतिनिधि कवि है सूरदास जी है। मेघ आए हैं बन ठन के सवर के, वीर रस का स्थायी भाव हो गया उत्साह। एकांकी में कितने अंक होते हैं? एकांकी में एक अंक होता है। चलिए इसके बाद में आगे है आपका माता पिता में कौन सा समास है? तो यहाँ पर माता पिता में आपका द्वंद्व समास है। मृत्यु का तरल दूध किसे माना गया है? ठीक है, तेज गति से आता हुआ बाढ़ का पानी। चलिए, महाकाव्य में जीवन का संपूर्ण चित्रण किया जाता है। छंद कितने प्रकार के होते हैं? छंद दो प्रकार के होते हैं। जूता जो है वो टोपी से कीमती होता है। टोपी एक बार की नहीं होगी तो चलेगा, पर जूता पैर में नहीं होगा ना तो कांटे सब चुभेंगे। चलिए, शब्द से पहले जुड़ने वाले को अपन उपसर्ग कहते हैं। स्व-, राम स्वरूप विवाह के लिए बेटी की आ, क्या छिपाते थे? उच्च शिक्षा। चलिए अब अगला है रसखान। रसखान का पूरा नाम जो है सेबरत सैयद इब्राहिम नाम है उनका। काव्य की जो आत्मा है उसे रस नाम दिया गया। कई अंकों वाली रचना, कई अंकों वाली रचना का नाम हो जाएगा नाटक। चौधरी चरण सिंह पूर्व प्रधानमंत्री। आस्तीन का जो सांप है वो हो जाएगा विश्व विश्वासघाती। जनसंपर्क विभाग, जनसंपर्क विभाग का जाएगा बाढ़ की रचना। अब है सत्य असत्य। प्रगतिवादी कवियों ने अनेक प्रयोग किए, तो जो प्रयोगवादी कवियों ने ना वो बहुत सारे प्रयोग नहीं किए थे, कम किए थे। तो ये बात आपकी क्या हो गई है, गलत हो गई है। यही परीक्षा में आने वाला है। मैं जितना बता रहा हूँ ना आप उतना कंप्लीट कर लो। देखिए भरोसा रखोगे तभी काम चलेगा। जहाँ नायक नायिका के विरह का वर्णन हो वहाँ संयोग श्रृंगार होता है। देखिए नायक नायिका यानी कि आप कोई सा भी हो सकता हो, भले राम और सीता हो सकती है या फिर आपका हीरो हीरोइन होगा। तो विरह का मतलब है दुख, दुख होना, पीड़ा होना, ठीक है। और संयोग का मतलब होता है उनका मिलन, ठीक है। तो ये संयोग नहीं है, विरह का मतलब होता है वियोग। तो ये आपका, ये भी आपका क्या हो गया है, असत्य हो गया। सुमिति अपने यजमानों में बहुत लोकप्रिय था, सत्य हो गया है। ही, मात्र, भार, ये सब क्या है, निपात शब्द है, बिल्कुल सत्य है। लेखिका मृदुला गर्ग की परदादी लीक पर ही चलती थी, असत्य।
गोपाल प्रसाद स्त्री शिक्षा समर्थक थे, तो ये हो जाएगा आपका असत्य। चलो, ब्रिटिश राज का जो गहना क्या है? ब्रिटिश राज का गहना हथकड़िया। काव्य की शोभा बढ़ाने वाले तत्व क्या कहलाते हैं? अलंकार कहलाते हैं। सबसे बुद्धिहीन जानवर किसे माना गया है? गधे को माना गया है। तारे गिनना मतलब नींद ना आना। जो ही वहां त्यों ही सो गया किस प्रकार का वाक्य है? तो यह है आपका मिश्रित वाक्य। रीढ़ की हड्डी एकांकी किस समस्या पर आधारित है? विवाह की समस्या पर, विवाह की, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। क्वेश्चन नंबर छः में आपका निर्गुण भक्ति काव्य की विशेषता बतानी है, ठीक है। नई कविता के चार प्रमुख कवियों के नाम और उनकी दो दो रचनाएं लिखनी है। देखिए ये जो प्रश्न है ना, यही आपके परीक्षा हॉल में मिलेंगे आपको देखने को, और ये जो सॉल्यूशन है इसका बहुत ही जल्दी सॉल्यूशन मैं आपको अगले वीडियो में कवर करा दूंगा, ठीक है। जैसे कबीर के काव्य का कला पक्ष पर प्रकाश डालना है, सुमित्रा नंदन पंत की का कला पक्ष की विशेषता बताइए, पाठ्य मुक्तक गेय मुक्तक में कोई दो अंतर, संचारी भाव किसे कहते हैं, इनकी संख्या कितनी मानी गई है, मानवीकरण अलंकार की परिभाषा उदाहरण सहित, छंद किसे कहते हैं या इन, इस, इनके कितने प्रकार होते हैं, नाटक किसे कहते हैं, नाटक के कितने तत्व माने गए हैं, यात्रा वृत्तांत किसे कहते हैं। यहाँ से देखिए क्वेश्चन नंबर तेरह हो गया, ये क्वेश्चन नंबर चौदह हो गया। देखिए अच्छे से कंप्लीट कर लेना है आपको, यही प्रश्न आपको परीक्षा हॉल में देखने को मिलेंगे। जितना मैं बता रहा हूँ ना, आपको भरोसा हो तो आप तो कंप्लीट करते जाओ, जो जो मैं आपको करा रहा हूँ कंप्लीट करो, फिर देख लेना आपको पूरे अच्छे नंबर नहीं आए तो, ठीक है। यहाँ से मेहनत करिए थोड़ा सा, है ना। क्वेश्चन नंबर ये उन्नीस है, संदर्भ प्रसंग व्याख्या, और इसके बाद में क्वेश्चन नंबर बीस है, ये एक अनुच्छेद हो गया है। क्वेश्चन नंबर तेईस इक्कीस हो गया, यहाँ से ये इसका अथवा हो गया है, ये क्वेश्चन नंबर आपका बाईस हो गया, और ये अंतिम आपका तेईस है। चलिए टोटल तेईस प्रश्न है और तेईस ही प्रश्न मैंने आप।